Good morning my dear friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, हम गार्डनर्स ऐसे होते हैं जो अपने garden को बहुत ही खूबसूरत बनाते हैं और अपने घर का या टेरिस का या ग्राउंड का ऐसा कोई कोना नहीं छोड़ते जिस पर हम प्लांट नहीं लगाते हैं। हर जगह प्लांट से अपने garden को सजाते हैं, अपने घर को सजाते हैं। तो आज का टॉपिक ही है, मैं आपको ऐसे 25 से भी ज़्यादा हार्डी indoorplants बताऊंगी जिसे आप घर के कोने को या फिर टेरिस के कोने को, राउंड के आपके घर में जो ग्राउंड है उनके किसी भी कोने को जो सूनापन दिखा रहा हो या जहां पर ऐसी जगह हो, कोना हो, कॉर्नर हो, उसको आप प्लांट से सजा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहला प्लांट मैं बताऊंगी आपको, वो है फिलोडेंड्रन। इसमें गोल्डन और ग्रीन कलर के आते हैं, दोनों प्लांट मेरे पास है। और देखिए मैंने कटिंग से कितने छोटे से पॉट में छोटी-छोटी कटिंग लगाई थी। इसे आप कटिंग से अप्रैल माह में जितने भी प्लांट आज मैं बताऊंगी उनको अप्रैल में आप कटिंग से ग्रो करिए और ये सारे प्लांट ग्रो हो जाएंगे। उसके बाद कोई भी कॉर्नर आप इन सारे प्लांट से सजा सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत लगेगा। साथ में आपके घर में शुद्ध हवाएं भी मिलेगी। तो देखिए इसमें चार पांच कटिंग मैंने लगाई है और कितनी अच्छी ग्रोथ हो गई है इसकी। नर्सरी वाले ग्रो बैग में मैंने लगाया है। तो सबसे पहला प्लांट तो ये हो गया है फ्रेंड्स। और सेकंड प्लांट है वो है हेज प्लांट। इसकी तो बिल्कुल तीन से चार इंच की कटिंग लग जाती है, बहुत ही आसानी से लग जाती है। और देखिए मैंने बहुत सारे छोटे-छोटे पॉट में लगाया है और वीडियो में मैं अभी आपको और आगे दिखाऊंगी। मैंने लगभग बीस से पच्चीस और भी कटिंग लगाई है जो मेरी बहुत अच्छे से ग्रो हो गई है। तो इसे भी आप जो है हेज के रूप में इस्तेमाल करने के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है वो है अजवाइन का प्लांट। इस प्लांट की पत्तियां मुझे बहुत थिक है और मुझे बहुत पसंद है, बहुत ही अच्छी है, रबर प्लांट की तरह एकदम थिक होती है भी। और चलिए इसकी भी कटिंग मैं आपको अपडेट भी दिखाती हूँ। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इतनी सारी कटिंग मैंने लगाई है, चार पांच कटिंग लगाई है और सब बहुत अच्छे से ग्रो हो गई है। तो इसकी चार से पाँच इंच की कटिंग लेकर आप जो है एक भाग मिट्टी और एक भाग रेत में दबा दीजिए, बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। नेक्स्ट प्लांट है ये है, देखिए ये भी indoor plant है, इसकी पत्तियां बहुत ब्यूटीफुल है। और इस प्लांट का नाम मैं अक्सर करके वीडियो में भूल जाती हूँ, इसका नाम क्या है ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और इसकी भी कटिंग जो है मैंने लगाई है, चार पांच कटिंग लगाई है और चार पांच कटिंग जो है बहुत ही आसानी से ग्रो हो गई है। देखिए इसमें न्यू पत्तियां आनी शुरू भी हो गई है। और अभी जो है मेरे garden में कुछ जो है इंसेक्ट अटैक भी कर रहे हैं, इस वजह से इनकी पत्तियों को खा भी गए हैं देखिए यहाँ पर। और ये चारों प्लांट मेरे ग्रो हो गए हैं। अगला प्लांट है कोलियस का प्लांट। तो कोलियस में देखिए कितनी खूबसूरत इसमें कलर्स आते हैं और मैंने कटिंग भी देखिए मैं आपको दिखा भी रही हूँ। आगे वीडियो में मैं आपको बहुत सारे प्लांट कोलियस के जिसे मैंने रिपोर्ट अभी अभी किया है तीन चार दिन पहले, वो भी दिखाती हूँ। तो कोलियस को भी आप चार से पाँच इंच की कटिंग लेकर कहीं पर भी लगा दीजिए, बहुत ही आसानी से ग्रो होता है। तो देखिए इतने सारे पॉट मैंने तैयार किए हैं कोलियस के समर सीजन के लिए। और समर सीजन में मेरे garden का हाईलाइट होता है कोलियस का प्लांट। मैं अक्सर ये ऐसा करती हूँ और अपने garden को बहुत ही खूबसूरत बनाने की कोशिश करती हूँ। तो इसे भी आप जो है लगा सकते हैं। एक और हार्डी प्लांट कहूँगी तो वो है यूफोरबिया मिली का। बहुत ही आसानी से, बहुत ही इजी टू कटिंग से ग्रो होने वाला प्लांट है। ब्यूटीफुल से फ्लावर्स आते हैं बंचेज में।
इसे भी आप जो है छोटी सी छोटी कटिंग लगा लीजिए, बस वाटरिंग का ध्यान देना है। इंडोर प्लांट में खूबसूरत पत्तियों वाला प्लांट और बहुत सारी वैरायटी में आने वाला प्लांट है, वो है ड्रेसिना। देखिए, ये ड्रेसिना की इतनी मोटी जो है ब्रांच हो गई थी, इसे मैंने बीच से कट किया था, आपको दिखाती हूँ। और यहाँ पर सात आठ ब्रांच निकल आए हैं और इसकी लंबी सी ब्रांच थी, तो लंबी सी ब्रांच थी उसको मैंने डेफेनबेकिया की तरह बिल्कुल कट कर करके छोटी छोटी पीसेस में बनाकर मैंने एक, देखिए यहाँ पर मैंने लगाया है और यहाँ लगभग पाँच से छः कटिंग मेरी तैयार हो गई। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, पूरा निकाल कर तो अभी आपको नहीं दिखाऊंगी फ्रेंड्स, क्योंकि ये ख़राब हो जाएंगे। इनमें रूट्स बन गई है, इसे मुझे छोटे छोटे पॉट में शिफ्ट करना है और वो मैं शाम के वक्त करूँगी। और इस तरह से देखिए आप ड्रेसिना की बिल्कुल जैसे डिफेनबेकिया को लगाते हैं ना, छोटा छोटा कट करके उनके ब्रांच को, उसी तरह से ड्रेसिना को भी आप लगा सकते हैं और बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। तो ये भी इंडोर प्लांट बहुत ही खूबसूरत है। नेक्स्ट प्लांट है वो है सिंगोनियम। तो सिंगोनियम जो है कटिंग से इजीली ग्रो होने वाला मनी प्लांट की ही तरह ये प्लांट है। बहुत सारे कलर इसके आने लगे हैं आजकल, पिंक, ग्रीन और इस तरह से शेडेड में। और सबसे खास बात यह है कि इसके ब्रांच में ही रूट्स आगे से आ जाए रहती है। देखिए मैंने इतनी बड़ी कटिंग ले ली है और मैं तो कुछ भी नहीं करती हूँ, जब भी सिंगोनियम की कटिंग लगाती हूँ कोई rooting hormone का इस्तेमाल नहीं करती। और इसमें देखिए मैं आपको दिखाती हूँ पास से, इसमें छोटी छोटी देखिए मनी प्लांट की तरह जड़ें आ जाती है। तो सिंगोनियम के प्लांट को आपको लगाने में कोई मेहनत नहीं लगती है, बस ये छोटी सी ब्रांच को आप लेकर मिट्टी में दबा दीजिए, बहुत ही आसानी से ये ग्रो हो जाती है। और इसकी पत्तियां तो कितनी खूबसूरत होती है आप लोगों ने देखा ही है। इसको भी आप जो है एक हेज की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने भी अपने garden में आप लोगों ने देखा है छः पॉट तैयार किए हैं, बहुत ही खूबसूरत लगते हैं। हल्की सी धूप में रखेंगे तो गोल्डन कलर की पत्तियां आती है। अगला प्लांट जो है वो है फ्लावरिंग प्लांट है, ये है थम्बर्गिया का प्लांट और इसकी कटिंग मेरे garden में लगभग 12 से 15 प्लांट है। और इस तरह से देखिए मैंने अभी भी जो प्रून किया था उसको कटिंग लगाई है। देखिए कितनी सारी कटिंग है और सब आसानी से ग्रो हो जाती हैं। पाँच छः कटिंग लगी हुई है। इंडोर प्लांट में खूबसूरत पत्तियों वाला और बहुत सारी वैरायटी में आने वाला प्लांट है क्रोटोन। तो ये क्रोटोन जो आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, मैंने इसकी एक प्लांट लेकर आई थी फिफ्टी रुपीज़ में और इस प्लांट से देखिए मैंने लगभग दस बारह प्लांट तैयार कर लिए हैं और इसका प्रूफ भी आपको मैं दिखाती हूँ। कई लोगों को लगता है कि बस हम बोलते हैं और कटिंग वगैरह नहीं दिखाते हैं, तो देखिए छः इंच के पॉट में लगा हुआ है। और ये दोनों प्लांट मैंने अभी घर पर लगभग सत्रह इंडोर प्लांट मैंने क्रोटोन के तैयार किए हैं अलग अलग वैरायटी के। और देखिए इतना बड़ा हो गया है मेरा प्लांट। तो आप खुद ही समझ सकते हैं इतने ज़्यादा प्लांट तो हम खरीद नहीं सकते। जाहिर सी बात है कि हमने कटिंग से ही घर पर तैयार किया है। और आप चाहें तो मेरे वीडियो भी देख सकते हैं मेरे चैनल पर जाकर, मैंने जब इसकी रिपोर्टिंग की थी। नेक्स्ट प्लांट है वो है जेट प्लांट। जेट प्लांट जो है ज़्यादा वाटरिंग की ज़रूरत इसको नहीं होती है, छोटी सी छोटी कटिंग इसकी बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है।
और इसे भी आप जो है अपने घर पर लगा सकते हैं, ये भी काफ़ी हार्डी प्लांट होता है। अगला प्लांट जो है वो है प्लांट है अरेलिया का प्लांट, ये भी काफ़ी हार्डी होता है।
ये फ्रेंड्स।
मैंने देखिए इस पॉट में तीन कटिंग जो मैंने लगाई थी वो सारी ग्रो भी हो गई है। इन सबको मैंने रिपोर्ट भी किया है। और अरेलिया की तो लगभग दस पॉट मैंने तैयार किए हैं, आपको विथ प्रूफ दिखाती हूँ मैं। देखिए कितनी खूबसूरत पत्तियाँ होती है और जब बड़ी हो जाएंगी, ये पाँच पाँच छः छः इंच के पॉट में मैंने इसे लगाया है और ये बहुत ही आसानी से घर पर ग्रो हो जाती है। तो फ्रेंड्स, कई लोग कहते हैं कि अरेलिया का भी प्लांट ग्रो नहीं होता, कैसे नहीं होता मुझे समझ में नहीं आता। एक भाग मिट्टी और एक भाग रेत लेकर आप लगाकर तो देखिए बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाती है। उसी तरह से रबड़ प्लांट है, रबड़ प्लांट भी जो है बहुत ही आसानी से ग्रो होता है। कौन कहता है कि रबड़ का प्लांट हम घर पर जो है कटिंग से तैयार नहीं कर सकते। देखिए मैंने इस प्लांट को ये वाले प्लांट से लिया है, ये मदर प्लांट है और इसकी कटिंग लेकर मैंने ये प्लांट तैयार किया है। तो मेरे पास एक प्लांट से दो प्लांट रबड़ के हो गए हैं, रबड़ प्लांट के, और बहुत ही थिक होती है इसकी पत्तियां, काफ़ी ज़्यादा हार्डी होती हैं। अगला प्लांट है वो है डेफेनबेकिया का। पत्तियों को देखकर तो किसी का भी मन मोह लेगा ये प्लांट, इतनी ग्रीनरी लाता है। और आपके घर का कोई कोना हो, चाहे टेरिस का कोना हो, अगर आपको सजाना है तो ये सारे प्लांट जो मैं बता रही हूँ फ्रेंड्स, आप खरीद कर ले आएँ, कटिंग लगा लें, बहुत ही सुंदर लगेगा। तो देखिए डेफेनबेकिया की मैंने बिल्कुल नीचे से ब्रांच प्रून कर दी थी, इसमें दो तीन ब्रांच निकल आए हैं और इसी की छोटी छोटी कटिंग लेकर मैंने बहुत सारे प्लांट जो तैयार किए हैं वो आज आपको मैं दिखाती हूँ। और डेफेनबेकिया को जो है आप बहुत ही आसानी से टुकड़ों में काट काट कर आप जो है बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। देखिए लगभग चार चार पाँच पाँच इंच के पॉट में लगा है और प्लांट, प्लांट का ग्रोथ देखिए कितना अच्छा ग्रोथ है इसका। नीचे की पीली पत्ती हो गई, इसको मैं अभी हटा दूंगी। तो इतने छोटे छोटे पॉट में मैंने इनको शिफ्ट किया था। जब ये छोटे छोटे होते हैं ना डिफेनबेकिया की, वो प्लांट मुझे बहुत पसंद है क्योंकि बहुत ही सुंदर लगते हैं। देखिए ये भी चार इंच के पॉट में लगा हुआ है और प्लांट की ग्रोथ देखिए। तो प्लास्टिक के पॉट में मेरा एक्सपीरियंस ज़्यादा अच्छा है फ्रेंड्स, ऐसा मुझे लगता है। मेरे प्लांट काफ़ी हेल्दी होते हैं। ये भी पाँच छः इंच के पॉट में लगा है, क्रोटोन का प्लांट है देखिए, और मैंने इसे बीच से कट कर दिया था और ये वाली मैंने कटिंग लगाई थी। ये जो आप देख रहे हैं ना, ये इस प्लांट की, ये मदर प्लांट है और इसी की कटिंग मैंने बीच से कट करके लगाई थी। तो मेरे पास एक प्लांट से दो प्लांट हो गए। तो क्रोटोन की भी कटिंग बहुत इजीली ग्रो हो जाती है। इसी कड़ी में देखिए ये है स्नेक प्लांट, एक लंबी वाली आती है और ये डॉर्फ वैरायटी वाली आती है। तो इसमें इसको तो आप पत्तियों से भी ग्रो कर सकते हैं, कट करके कटिंग भी लगा सकते हैं और इस तरह के न्यू न्यू बेबी प्लांट्स भी निकलते हैं जिन्हें डिवाइड करके आप एक प्लांट से ढेर सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो ये अगला प्लांट देखिए मैं दिखाती हूँ, ये वाला, इसमें भी बेबी प्लांट निकल गए हैं और मैं एक प्लांट लेकर आई थी, उसी से मैंने चार पांच पार्ट पॉट जो है मैंने तैयार कर लिए हैं। कुछ अरेलिया की अपडेट और दिखा देती हूँ। देखिए छोटे छोटे मैंने और भी कटिंग लगाई थी, उसकी अपडेट ग्रोथ नई स्टार्ट हो गई है।
तो जो एक्सपीरियंस मुझे होता है फ्रेंड्स अपने garden से, मैं वही आप लोगों से शेयर करती हूँ। ये है song of India. Song of India की मैंने कटिंग लगाई थी और मैं दिखाती हूँ, चलिए आपको देखिए छोटे से मैंने इस तरह से डिस्पोजल ग्लासेस में लगाया है, इसकी रूट्स भी आ गई है और देखिए न्यू पत्तियाँ आपको दिख भी रही होंगी। तो सॉन्ग ऑफ इंडिया को भी आप कटिंग से बहुत ही ईजिली घर पर ग्रो कर सकते हैं। एग्लोनीमा की कटिंग आप बहुत ही ईजिली लगा सकते हैं। और ये डेफेनबेकिया है, ये काफ़ी लंबा बड़ा हो गया है, तो सोच रही हूँ इसकी कटिंग मैं लगा दूंगी क्योंकि बहुत लंबा दिख रहा है, लेकिन खूबसूरत है, इस वजह से इसको काटने का मन भी नहीं कर रहा है। तो इस तरह के इंडोर प्लांट मेरे garden में मैंने आपको बहुत सारे बताए हैं। और ये देखिए जो हेज प्लांट मैंने जिसकी बात की थी, अबोली और हेज प्लांट की कितनी सारी कटिंग मेरी फिर से तैयार हो गई है। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आपके भी घर में टेरिस पे, ग्राउंड पे ऐसा कोई कोना है जिसे आपको सजाना है तो ये सारे प्लांट आप घर पर तैयार कर लीजिए। कुछ हैंगिंग बास्केट है, देखिए रियो का प्लांट है, इसे भी आप लगा सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा हार्डी होते हैं। तो फिर मिलती हूँ फ्रेंड्स, बाय बाय।